चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, एक व्यक्ति ने एक वस्तु को विक्रय मूल्य पर 20 परसेंट लाभ पर बेचा, बाद में जब लागत मूल्य 10 परसेंट कम हो जाती, हो गए, हो गई तो उसने विक्रय मूल्य, उसका विक्रय मूल्य भी 10 परसेंट कम कर दिया। लागत मूल्य पर उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? यानी कि सिंपल सी बात है, एग्जामिनर ने क्या कहा, उसे 20 परसेंट का लाभ होता है विक्रय मूल्य पर, और फिर कहता है यदि वह अपने क्रय मूल्य को घटा दे, क्रय मूल्य को 10 परसेंट घटा दे और विक्रय मूल्य को भी 10 परसेंट घटा दे तो उसका लाभ क्या होगा, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है। तो सिंपल सी बात है, मैं इसे मान लेता हूँ कि मेरा जो विक्रय मूल्य यानी कि एसपी जो है मेरे पास में वो सौ रुपये है। अगर मेरे पास विक्रय मूल्य सौ रुपये है तो मैं उसका बीस परसेंट निकालूंगा तो मेरे पास बीस रुपये आएगा, यानी कि इसमें से बीस अगर मैं माइनस करूँगा तो मेरे पास जो अस्सी रुपये आएगा वो मेरे पास में Cost price यानी क्रय मूल्य आएगा। अब कहता है कि क्रय मूल्य को क्या करता है, वो दस परसेंट कम कर देता है और विक्रय मूल्य को भी दस परसेंट कम करता है। तो इसका दस परसेंट निकालूंगा तो कितना आएगा, आठ रुपये, अस्सी का दस परसेंट आठ रुपये, और आठ रुपये इसमें से माइनस करूँगा तो बहत्तर रुपये, यानी कि नया जो क्रय मूल्य हो गया उसका वो बहत्तर रुपये हो गया। वो कहता है कि उसके विक्रय मूल्य को भी दस परसेंट कम कर दिया, इसका दस परसेंट निकालूंगा, इसका दस परसेंट निकालूंगा तो दस रुपये आएगा, और इसमें दस रुपये जब मैं माइनस करूँगा तो मेरे पास में नब्बे रुपये आएगा, यानी कि उसका जो नए वाला विक्रय मूल्य यानी एस पी वो नब्बे रुपये। बहत्तर से नब्बे की तरफ जाएंगे तो कितने का डिफरेंस आएगा, अट्ठारह रुपये का। तो अट्ठारह और ये हो जाएगा बहत्तर इंटू में हंड्रेड करेंगे, क्योंकि क्या है मेरे पास में बहत्तर रुपये क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य कितना अब नब्बे रुपये, तो अट्ठारह तीन अट्ठारह चौक बहत्तर यानी पच्चीस, ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्या होगा इससे आपका प्रॉफिट होगा, यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। I hope आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।